अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशीर हुसैन, आप देख रहे हैं STYCH STUDIO। अच्छा, तो आज हम वी कट में ये ओवरलैप लेस लगाना सीखेंगे। लेस डबल है, ऊपर बोट गला होगा, फिर उसमें वी कट, फिर उसमें हमने ये लेस लगानी है ओवरलैप में। तो ये लेस आप देख रहे हैं ये डबल है, एक मोती वाली है और एक ये है बग़ैर मोती वाली जो बीच में आएगी। अब इनके ऊपर हमने किस तरह इनको लगानी है, कौन से बूट इस्तेमाल करने हैं, वो हम इसमें सीखेंगे। तो सबसे पहले ऊपर का नेक गला कटिंग कर लेंगे। गले का फैलाव ऊपर से है साढ़े आठ, सवा चार रखेंगे, थोड़ा बोट शेप है। और डीप हमने रखना है पाँच इंच, साढ़े चार तैयार आएगा इस तरह गोलाई में। फिर नीचे का कट आपने अपने हिसाब से रख लेना है, दो इंच का या पौने दो इंच का। अब यहाँ से सीधे में आपने निशान लगाना है सोलह इंच पे। ये गला इस तरह रखेंगे। अब यहाँ पे एक निशान लगाएंगे और ये यहाँ पर हमने बुकरम चिपका लेनी है इस हिस्से में। यहाँ से निशान के बराबर कट कर लेंगे और यहाँ से निशान से आधा इंच नीचे होनी चाहिए आपकी लेस, बुकरम आपकी। तो ये डेढ़ इंच चौड़ी बुकरम हमने ये चिपका ली है बिल्कुल सेंटर में, सोलह इंच तक लंबाई में निशान लगा लेंगे। सेंटर से सेंटर मिला के सिलाई लगा लेंगे गले की। और फिर आपने गोलाई में ऊपर से सिलाई नहीं लगानी गले में, सिर्फ इस कट में लगानी है। वी कट में आपने ये सिलाई लगा लेनी है, गोलाइयों में नहीं लगानी। अब यहाँ से <clears throat> ये लेस हमने लगानी है, तो इसको इतना ऊपर करके रखेंगे, जब हम गोलाई की सिलाई लगाएं तो लेस उसके अंदर आ जाए गले की गोलाई में, इतनी लेस आपने ऊपर बढ़ा के रखनी है। तो ये हाफ बूट लगा लेंगे आप, सिंगल फुट जिसे कहते हैं presser, single foot presser, half boot. तो ये आपने लगा लेना है। यहाँ से ये थोड़ी सी आगे जाके आपने लेस जो है सेंटर में जो क्रीज़ है उसके आधी एक तरफ और आधी आधी दूसरी तरफ हो जानी चाहिए। जो कमीज़ की क्रीज़ है आधी एक तरफ और आधी दूसरी तरफ, मतलब सेंटर में होनी चाहिए ये लेस आपकी।
यहाँ से थोड़ी फोल्ड कर लेंगे लेस। उसके बाद ये जो मोती वाली लेस है इसको हमने टांके लगा लेने हैं ताकि मोती ना निकले। अब यहाँ से ये वापस ऊपर ले जाएंगे। लेस को खींचना नहीं है आपने, दोनों लेसों को हल्के हाथ से लगाना है। अब यहाँ से ये कट कर देंगे जो एक्स्ट्रा मोती हैं, टांके आपने लगा लेने हैं ताकि मोती निकले ना। अब ये जो है दूसरी तरफ से लगाने के लिए हमारे पास हाफ बूट ही होना चाहिए, लेकिन उसका रुख जो है वो दूसरा होना चाहिए। ये अगर आप सिलाई करते हैं तो ये हाफ बूट आपके बहुत ज़रूरी होने ज़रूरी है, दोनों रुख के होने चाहिए। अब जैसे कि हम इस तरफ से लेस लगाएंगे तो हमें आसानी होगी लगाने में। तो ये हाफ बूट लगा लेंगे दूसरे रुख का। लग तो ये फुल बूट से भी जाती, लेकिन दूसरी तरफ से जो हमारी लेस है वो मोतियों वाली है तो उसको हम नहीं लगा सकते फुल बूट से, उसके लिए ये हाफ बूट ज़रूरी है। अब जो है इनके फूल जो है ये मिलने चाहिए, ये आपने इस चीज़ का ख्याल करना है। कोई भी आप लेस लगा रहे हैं जिस तरह की, उसके फूल आपने मिलाने हैं। टांके लगा लेंगे मोती को ताकि वो मोती निकले ना। यहाँ पर टांके लगा लेंगे और इस तरफ से ये नीचे रख लेंगे। अब ये देखें इस तरह हाफ बूट से हमें लगाने में ये फ़ायदा है, आसानी से दोनों तरफ से हमने मोती वाली लेस लगा ली है। फूल आपने मिला लेने हैं, बराबर आनी चाहिए फूल दोनों तरफ से। अब ये लेस जो है इतनी ऊपर होनी चाहिए कि जब हम गुलाई की सिलाई लगाएं तो उसमें आ जाए लेस। इतनी आपने एक्स्ट्रा कटिंग करनी है दोनों तरफ से। अब ये जो फूल उठ रहे हैं इनको आप चाहें तो इसे छोड़ भी सकते हैं, वरना आप इनको टांके भी लगा सकते हैं जिससे ये लेस बैठ जाए। और हम इनको टांके लगाएंगे, थोड़ा कवर हो जाएंगे, लेस इससे कवर हो जाएगी थोड़ी।
गैप गैप से बस हमने टांगे लगा देने हैं थोड़ा कवर करने के लिए। अब ऊपर से ये गुलाई की सिलाई हम लगा लेंगे, इसके लिए हमने वही फुल बूट ही लगाना है। यहाँ से आपने एहतियात से लगानी है, जो मोती वाली जगह है सुई ना टूटे। गले को प्रेस लगा के बिठा के गले की तुरपाई कर लेंगे। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा, और अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें। अब आपसे मिलेंगे इंशाल्लाह किसी और वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।